नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर JSSC CGL परीक्षा के लेटेस्ट अपडेट को लेकर के। तो JSSC CGL परीक्षा एक बार जो जनवरी में होनी है वो टल सकती है। सीजीएल परीक्षा 224 पर लग सकता है ग्रहण। देखिए, यह दैनिक भास्कर रांची से न्यूज निकल के आ रहा है जो नौ एक दो हज़ार चौबीस का है, आज का यहाँ पर पेपर में निकला हुआ है। जेएसएससी तय नहीं कर पा रहा है सेंटर, टल सकती है संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा। देखिए, जेएसएससी की तरफ से यहाँ पर सभी जिलों के उपायुक्त के साथ बैठक की गई थी कि यहाँ पर जो परीक्षा केंद्र का निर्धारण नहीं हो पा रहा था विभिन्न जिलों में, कि वहाँ का निर्धारण कर दिया जाए और उसके बाद सीट मैट्रिक्स जो है लागू कर दिया जाए जिससे एडमिट कार्ड जारी हो सके। लेकिन यहाँ पर आज फिर जब यह बैठक की गई थी 10 तारीख को जो है कि सेंटर को यहाँ पर अपडेट करना था, हुआ या नहीं होना, तो इस पर कार्मिक एवं प्रशासनिक विभाग राज्य सरकार ने अपना पल्ला झाड़ लिया है। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि यहाँ पर राज्य सरकार बोली है कि परीक्षा संचालन की जिम्मेवारी आयोग की है, यह खुद निभाए, इसमें किसी भी उपायुक्त का कुछ भी रोल नहीं है। इसलिए यह परीक्षा अभी तक विभिन्न जैसे 7 जिलों को छोड़ करके 17 जिलों के परीक्षा केंद्र का निर्धारण नहीं हो पाया है, बहुत से सेंटर का निर्धारण नहीं हो पाया है, जिससे उम्मीदवारों का एडमिट कार्ड यहाँ पर जारी नहीं किया जा सकता है। दो, दो, दो हज़ार पच्चीस पदों पर नियुक्ति के लिए होनी है परीक्षा, जिसके लिए 6 लाख अभ्यर्थी जो है यहाँ पर आवेदन किए हैं। बहुत अधिक अभ्यर्थियों की संख्या को देखते हुए परीक्षा केंद्र जो है वहाँ पर बनाया नहीं जा पा रहा है विभिन्न जिलों में, जिससे कि एडमिट कार्ड जारी नहीं हो पाएगा। अगर एडमिट कार्ड या 12-13 तारीख तक जारी नहीं होता है तो आगे यह परीक्षा नहीं हो सकती है। तो एक बार लग रहा है कि फिर से यह परीक्षा पर लग सकता है ग्रहण। देखिए आगे क्या कुछ न्यूज आता है, जैसा होगा हम आपके साथ जुड़े रहेंगे, बने रहेंगे। धन्यवाद।